Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत ये baby cap हैट वाला लेकर आई हूँ। इसकी फरमाइश कई दिनों से आ रही थी फ्रेंड्स, लेकिन मैंने थोड़ा टाइम लगा दिया बनाने में, तो उसके लिए सॉरी फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने एक से दो साल के बेबी के लिए बनाया है। बहुत ही प्यारा है, बहुत खूबसूरत है और बहुत ही जल्दी बनता है। आप इसको इजली एक से दो घंटे में बना सकते हैं। देखिए इसको मैंने थ्री प्लाई वूल से बनाया, नौ नंबर की सिलाई यूज की है। देखिए दो कलर में बनाया हुआ है, बहुत ही प्यारा ये हेड शेप का आया है ऊपर की साइड से ऐसे, और ये design बिल्कुल सिंपल है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को बनाने के लिए हमने यहाँ पे रेड और देखिए स्किन कलर का ऊन यूज किया है और हमने यहाँ पे देखिए अस्सी फंदे डाल के यहाँ पे देखिए छः लाइन की हमने ये बॉर्डर कंप्लीट की है दोनों साइड से गार्टर स्टिच बना के, यानी उल्टा उल्टा। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने अस्सी फंदे डाले, फिर दो अंगुल का यहाँ पे बॉर्डर कंप्लीट किया है दोनों साइड से उल्टा उल्टा। आप लोग एक उल्टे एक सीधे की बॉर्डर भी बना सकते हैं। उसके बाद हमने देखिए बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद पीछे से हमने ये दूसरा कलर जोड़ लिया है, सेकंड कलर पीछे की साइड से। अब देखिए हम यहाँ पे इसकी फ्रिल बनाएंगे कैप की, तो उसको हमने कैसे बनाना है, यहाँ पे अस्सी फंदे हैं, अस्सी फंदे का हमने एक सौ साठ फंदे यानी दो गुना यहाँ पे फंदा हो जाएगा। अस्सी दूने एक सौ साठ फंदे यानी एक फंदे में हमने दो फंदे बनाने हैं। तो देखिए कैसे हम बनाएंगे। देखिए अब हमें सीधा सीधा बुनना है, तो एक फंदा बनाया इस फंदे में, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। अभी हमने ये पहले सिलाई में हमने ये फंदे बढ़ाने हैं। तो देखिए ये देखिए एक सीधा बुना, फिर इसी फंदे में हम एक ऐसे उल्टा बनाएंगे, यानी एक फंदे में हमने ये दो फंदा बना लिए। फिर से देखिए ये एक सीधा बना लिया, फिर देखिए ये पीछे से ऐसे ले जाके हमने इसी फंदे में एक फंदा और बनाएंगे। तो एक फंदे का हमने दो फंदे, देखिए फंदे जैसे भी आप अगर आप अपने तरीके से बढ़ाना चाहते हैं तो वो भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन इस तरीके से देखिए हमने ये आगे से लेके बनाया, इस फंदे को गिराना नहीं है। फिर ये देखिए पीछे से ले जाके हमने ऐसे बना दिया। ये देखिए एक फंदे का दो फंदा, फिर देखिए एक, फिर ये पीछे से ले गए दो, एक, फिर पीछे से ले गए दो। ये देखिए तो ऐसे ही ये पूरी रो हम कंप्लीट करते हैं।
अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे 80 फंदे डालने के बाद हमने यहाँ पे दो इंच का बॉर्डर बनाया था। उसके बाद हमने यहाँ पे देखिए 80 का दो गुना फंदा कर लिया, तो टोटल हमारे यहाँ पे 160 फंदे हो गए हैं। ये मैंने आप लोग को बताया था कि फंदे कैसे बढ़ाते हैं। पीछे उसके बाद हमने पीछे की साइड से उल्टा उल्टा फंदा बुना है और आगे की साइड से 160 फंदे हमने ये तीन इंच यानी तीन अंगुल का बनाया हुआ है। टोटल हमने यहाँ पे तीन इंच बुन लिया है। आगे की साइड से सीधा सीधा, पीछे की साइड से उल्टा उल्टा। अब देखिए हमने क्या करना है, तीन इंच का बनाने के बाद अब यहाँ पे हमने ऊपर थोड़ी सी यहाँ पे जाली वाली design डालनी है। तो वो design कैसे डालनी है चलिए आप लोग को बताती हूँ मैं। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड्स, आपने ये फ्रिल के लिए हम बना रहे हैं तो इसको हमने तीन इंच का बनाया हुआ है। तो देखिए पहले फंदे को हमने सीधा बुन लेना है। ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे हमने बुन लिया सीधा। उसके बाद देखिए ऊन को अपनी साइड लाएंगे यानी आगे की साइड। अब यहाँ पे हमने दो फंदे को एक साथ बुनना है और ऊन हमारे साइड रहेगा तो यहाँ पे हमारा एक जाली भी बन जाएगा। फिर ऊन को अपनी साइड, दो फंदे को एक साथ बनाएंगे। ऊन को अपनी साइड, दो फंदे को एक करेंगे। ये देखिए ऐसे यहाँ पे हमारी एक जाली बनती हुई जा रही है। फिर से देखिए ऊन हमारे आगे की साइड रहेगा, दो फंदे का एक। तो ऐसे ही ये पूरी रो हम बना लेते हैं। पीछे की साइड से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो चलिए इतना हम बना लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं। बोल दो उसकी आके। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने ये एक लाइन की यहाँ पे जाली बनाई है। देखिए ये जाली हमारी बन गई है और पीछे की साइड से सभी फंदे को हमने उल्टा उल्टा बुना। अब हमने कोई भी जाली नहीं बनाना है। हमारे जितने फंदे टोटल 160 फंदे हैं। तो अब हमें क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पे तीन अंगुल का यानी तीन इंच का ऊपर भी नॉर्मल ये ऐसे हमने बुनना है, सीधे के साइड से सीधा सीधा और उल्टे साइड से उल्टा उल्टा। तो चलिए इतना बना लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाएंगे कि ऊपर का कैप अब हमने कैसे बनाया। ये तो अभी हमारा हैट का फ्रिल बन रहा है। ये देखिए ये फ्रिल ऐसे बन के आएगा। पहले हम बना लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जाली बनाने के बाद तीन अंगुल का इसका भी इतना बना लिया जितना हमने ये नीचे बनाया था। आगे की साइड से सीधा सीधा और पीछे की साइड से उल्टा उल्टा। अब हमने क्या करना है, जितना हमारा स्टार्टिंग में फंदे थे अस्सी फंदे, उतना ही फंदा हमने अभी इस पे करना है। तो वो कैसे हम करेंगे, देखिए यहाँ पे दो फंदे का हम एक करते हुए जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे इन दो फंदे को एक साथ हमने बुना, फिर यहाँ पे देखिए दो फंदे को एक साथ बुना। जैसे हम स्टार्टिंग में एक फंदे का दो फंदा किया था, बढ़ाया था, ऐसे ही हम फंदे को कम करेंगे। देखिए यहाँ पे दो फंदे को एक साथ बुन देंगे तो हमारे जितने फंदे थे उतने ही फंदे हो जाएंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही हमने दो फंदे का एक करके ये पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करना है। देखिए फिर से हम दो फंदे का एक करेंगे सीधे की साइड से। ये देखिए, चलिए ऐसे ही हम ये कंप्लीट कर ले। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे फंदे घटाने के बाद टोटल हमारे अस्सी फंदे हो गए। अब हमें सिंपल ही बुनाई करनी है, ये पाँच से छः इंच। तो हमने देखिए पीछे से हमने पीछे की साइड से यहाँ पे सेकंड कलर जोड़ लिया, रेड कलर, और देखिए हम ये दोनों साइड से अब उल्टा उल्टा बनाएंगे। पीछे की साइड से भी हमने एक सिलाई उल्टा बना के कंप्लीट किया और आगे की साइड। अब हम ऊपर का सिंपल ही इतना बना लेते हैं, फिर आप लोग को बताएंगे, क्योंकि इस इसलिए मैं बता रही हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो। अब ऐसे ही आपको बता बनाना है, बाद में मैं आप लोग को बताती हूँ कि कितना हमने इसको बनाया है। तो चलिए इसको इतना बना लेते हैं दोनों कलर मिला के। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको इतना बना लिया है, ये देखिए। उसके बाद यहाँ से हमने आप लोग को बताना बनाना बताया था कि ये रेड वाला देखिए लाइन हमने जब हमारे यहाँ पे अस्सी फंदा हो गया था फंदे घटाने के बाद, उसके बाद देखिए एक दो तीन चार, यानी दो हमने ये तीन रेड की डाली हुई है और दो ये क्रीम कलर की। देखिए तो ये हम छः छः सिलाई बनाए फ्रेंड्स, छः सिलाई यहाँ पे, छः सिलाई यहाँ पे, छः सिलाई यहाँ पे और छः यहाँ और छः यहाँ, इतना हमने बनाया है। यहाँ पे देखिए हमने लाल कलर से दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाया है। और ये देखिए जो स्किन कलर है, सेकंड कलर है, यहाँ पे हमने साबुनदाने वाले बॉर्डर बनाया है, एक उतारा है और एक बुना है। आप यहाँ पे भी सिंपल कर सकते हैं, ये हम ऐसे design के लिए बना दिए, जैसे आपको design सही लगे, ठीक है। अब हम फंदे को घटाएंगे फ्रेंड्स, तो अब हमने फंदे को कैसे घटाना है चलिए देखते हैं।
हम हम वाह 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 लेते हैं। पहले हम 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 तो कंघी ले है। अच्छा ले के हम हम कंघी दे दे थक्के मारू।
ठीक है, चिल्ला जी
हम कंघी उठाई तो हाथ और हम जाते हैं।
यहाँ पहले सुसु करके आओ, हटो।
हाँ?
सुसु करके आवा।
करके आए हैं।
अब देखिए हम यहाँ पे पहले पांच फंदे बनाएंगे, सीधा सीधा एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे बनाने के बाद हम यहाँ पे दो का एक करेंगे। हम सीधा सीधा बुन रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए दो फंदे का एक किया, फिर से यहाँ पे पांच फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो फंदे का एक, फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर दो फंदे का एक, फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, और दो फंदे का एक। ऐसे ही ये पूरी रो हमें निकालनी है। उल्टे की साइड से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने स्टार्टिंग में पांच फंदे बना के फिर दो का एक किया था। उसके बाद पीछे की साइड से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाया, फिर सीधे की साइड हमने चार फंदे बना के फिर दो का एक किया था, फिर उल्टा उल्टा बुना, फिर तीन फंदे बना के दो का एक किया था। ऐसे ही हमने ये तीन लाइन कंप्लीट की है। पहले पांच फंदे, फिर चार, फिर तीन। अब यहाँ पे हम देखिए दो फंदे बनाएंगे सीधा, एक, दो, दो फंदे बनाया और यहाँ पे दो फंदे बनाने के बाद फिर से दो का एक करेंगे। अब ये रो ऐसे ही जाएगी, जैसे पांच शुरू किया, फिर मैंने चार, फिर तीन और फिर दो, दो फंदे को बनाया, फिर दो का एक किया, एक, दो, दो का एक, फिर देखिए ए, एक, दो, फिर दो फंदे को एक किया। ऐसे ही ये रो हमने पूरी कंप्लीट करनी है, यानी ये लाइन पूरी ऐसे कंप्लीट करनी है। पीछे की साइड से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम आगे की साइड आ गए हैं। अब आपने क्या करना है, एक फंदे हम बुनेंगे। अब एक फंदे पे हम आ गए, एक फंदे बनाएंगे और दो फंदे का एक करेंगे। अब ये पूरी लाइन ऐसे ही एक फंदे बनाएंगे, दो फंदे को हम एक साथ बुनेंगे, फिर एक फंदे बनाया और यहाँ पे दो फंदे का एक कर दिया, फिर देखिए एक फंदे बनाया और दो का एक कर दिया।
ऐसे ही ये लाइन हमने पूरी अब कंप्लीट करनी है। अब देखिए फ्रेंड्स, हम पीछे की साइड आ गए हैं। अब यहाँ पे हमारे 18 से 20 फंदे टोटल बचे हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए हमने सिलाई में ये ऊन को ले लिया है। अब यहाँ पे हम फंदे को बनाएंगे नहीं, सभी फंदे को एक एक करके ये हम सुई पे उतार लेंगे। ये देखिए सेम कलर के आपने ऊन डालने हैं। ये देखिए आप काउंट करके धीरे धीरे एक एक फंदे को उतार लेंगे। देखिए इसको हम सभी को ऐसे खींचेंगे। ये देखिए खींचने के बाद ये कुछ ऐसे हो जाएगा। अब हम ये उल्टा वाला जो साइड है इसको हम ऊपर की साइड रखेंगे। और यहाँ पे देखिए हम इस वाले कोने से जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ पे ले जाएंगे और इसको हमने टाइट खींचना है। और यहाँ पे हमने देखिए इसको लॉक कर देना है 2 से 3 बार सिल के। ये देखिए हमने यहाँ पे ऐसे लॉक कर दिया। अब आपने क्या करना है, हमने इसकी सिलाई करनी है। देखिए इसकी पूरी सिलाई हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे नॉर्मल। देखिए रेड पे रेड रहेगा और ये क्रीम कलर पे क्रीम कलर, बाकी के सारे ऐसे हम यहाँ तक इसकी सिलाई कर लेते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसकी सिलाई हमने यहाँ से लेके यहाँ लास्ट तक कर ली है। अब इसको हम <clears throat> सीधा करेंगे। बहुत ही खूबसूरत ये कैप बन के आया है, बिल्कुल हैट की तरह, एकदम हैट वाला कैप बनाया ही है मैंने, लेकिन बहुत ही प्यारा। अब देखिए इसको हम सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद ये जो हमने फ्रिल वाला बनाया था, देखिए ये जहाँ से हमने ये देखिए जाली डाली थी, उसी के पास से हमने इसको फोल्ड कर लेना है हाफ हाफ पे। पहले इसको अपने अपने हाथों से बराबर कर लेना है। ये देखिए एकदम हैट की तरह ये हैट वाली कैप एकदम मस्त बन के आई है। कितना इजी तरीका है फ्रेंड्स बनाने का। मैं यही कोशिश करती हूँ कि आप लोग के लिए एकदम सरल से सरल तरीके से आप लोग को बताऊँ। अब देखिए सेम कलर के आपने धागे डालने हैं, जिस कलर के आपने ये फ्रिल बनाया हो, तो देखिए हमने उसी कलर का धागा लिया है। अब सीधे की साइड से इसको देखिए बहुत आराम से आपको स्टिचिंग करनी है, इसकी सिलाई बहुत ही आराम से करनी है ताकि यहाँ पे ये रिंकल्स ना आए, यानी ये खींचा खींचा ना लगे। अब इसको हम ऐसे लेंगे और एकदम बराबर हम देखिए इसको बराबर बुनाई ही किया है, तीन अंगुल नीचे की साइड और तीन अंगुल ऊपर की साइड, तो इसकी हमने सिलाई बराबर में की है। तो हम छोटा छोटा यहाँ पे नॉट लगाते हुए दोनों पार्ट को पकड़ते हुए जाएंगे। रेड वाले पे नहीं सिलाई करनी है आपने, ध्यान रखिएगा।
ये देखिए बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है। तो हम ऐसे छोटे छोटे टाके लगाते हुए, रेड पे आपने सिलाई नहीं करना है, बस इसी दोनों पे सिलाई करनी है। देखिए बिल्कुल भी कहीं से पता नहीं चल रहा है। आपने हाथ से ऐसे ऐसे करते हुए सिलना है और ज़्यादा खींच के आपने नहीं सिलना है, नहीं तो ये सिकुड़ सकता है। तो देखिए ये कितनी अच्छी इसकी फिनिशिंग आ रही है। तो चलिए हम यहाँ तक सिल लेते हैं इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसकी स्टिचिंग अच्छे से कर ली है। तो ये देखिए कितनी खूबसूरत कैप बन के आई है। बहुत सरल तरीके से मैंने आप लोग को बताया है ये बनाना। आप ये किसी के भी लिए बना सकते हैं। ये मैंने एक साल से लेके दो साल के बेबी के लिए बनाया है। अगर आप लोग चाहते हैं इसका फ्रॉक मैं बताऊं फ्रेंड्स, और फ्रॉक और socks, तो मैं उसकी भी वीडियो बहुत ही जल्द अपलोड करने वाली हूँ, क्योंकि ये मुझे किसी को गिफ्ट करना था तो इसलिए मैंने ये बनाया है। तो बहुत ही प्यारा है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.